सपने में कड़ा देखना या फिर कंगन देखना या ब्रैसलेट देखना या फिर चूड़ी देखना ये सब इन सब का मतलब जो है एक ही होता है और इन सब का जो जानकारी है वो एक ही है तो चलिए आज की वीडियो में जो मैं बात करने वाला हूँ मैं बात करने वाला हूँ कि सपने में कड़ा कोई कड़ा बोलता है या फिर कोई अलग तरीके से जो होती हो ब्रैसलेट वगयरा भी बोलते हैं और चूड़ियां होती है वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेश्ट ठीक है कि अगर आप हमारी इस चैनल पर नए हैं तो हमार से रिलेटिड एक वीडियो रोज अपलोड करते हैं तो शलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं कि सपने में कड़े जो हाथ में पहनते हैं हजरत कहते हैं कि अगर सपने में कड़े ओरतों के लिए शोहर है यानि कि अगर ओरते देखें कि उन्होंने सपने में कड़े देखे हैं चूड़ी देखिए या फिर कंगन देखें तो उसका मतलब है औरत शोहर करेगी और अगर यही अपने हाथों में मर्द देखे के कंगन है तो मर्दों के लिए गम परेशानी है यानि के परेशानी देख सकता है या फिर कोई ऐसी तकलीप पहुंचेगी जिससे उसको परे आएगी और अगर देखें कि उसके पास चांदी का कड़ा है चांदी का गोल्डन गोल्डन सोने को बोलते हैं उसका काम परेशानी से होगा और कम होगा यानि कि दिकत परेशानी हा उसके सामने खड़ी होगी है यानि कि कोई ऐसा काम है उसका जिसकी वजह से वागे नहीं तो इसका मतलब है उसके यहां फरजन पैता होगा अगर कोई लड़का देखे यानि के तो इसका कोई उसके यहां भाई पैता होगा और अगर देखे यही सपना चांदी का कड़ा और देखे तो इसका मतलब है शोहर करेगी यानि के शादी करेगी हज़रत जाबिर मगरबी रहमत ल्लाहियली फरमाते हैं अगर खौब में देखे, सपने में देखे कि उसके दोनों हातों में कड़े हैं तो उसका मतलब है माल और नामत रंज से हासिल होंगे यानि कि उसको पैसे वग्यारा कहीं से मिलेंगे माल दोलत उसको कहीं से मिलेगी जो उसको तकलीफ परेशानी उठाने के बाद हासिल होगी हज़रत जाफर साथी कहते हैं कि सपने में खौब में कड़ो का देखना पांच वज़े पर है रियासत, नमबर दो हिकमत और नमबर तीन मकर, नमबर चार गम और नमबर पांच, फरजन्द तो सपने में कड़ा देखना कोई ज़्यादे परेशानी का सबब नहीं है अगर औरते देखें तो शोहर है यानि के मरत देखें तो परेशानी है तो लड़कों के लिए दिक्कत परेशानी थोड़ी हो सकती है लेकिन अगर फीमेल देखें तो फीमेल के लिए ये सपना कुछ हद तक ठीक है गबरानी की जरूरत नहीं है कोई ऐसा मतलब नहीं है क्योंकि सपना जो इनसान देखता है देखता कुछ है और उसका मतलब कुछ और होता है तो छोटी सीरी क्याश्ट अगर वीडियो पसंदा आए तो लाइक करें और हमारे इस चैनल को सबस्क्राइब करें और अगर कोई बात हमारी समझ में आए तो कमेंट करें हम आपके हर सवाल का जवाब देते हैं